नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूं दोस्तों आप लोग बहुत अच्छे होंगे, शानदार होंगे। दोस्तों बिहार कार्यालय परिचारी, जिसको दोस्तों इंग्लिश में अगर हम बात करें तो ऑफिस अटेंडेंट बोलते हैं, और या आसान भाषा में इसको ग्रुप डी के भी वैकेंसी बोला जाता है। बेसिकली जो वैकेंसी होता है ना दोस्तों, आपका चतुर्थ श्रेणी का वैकेंसी होता है। इस पर बहुत बड़ा अपडेट आ गया है। आप लोग पिछला पाँच छः या सात महीने पहले भी आप लोगों का बहुत सारा आ, हमने भी वीडियो बनाया था, बताया था कि इसकी वैकेंसी बहुत जल्द आने वाली है और अच्छा खासा पोस्ट है दोस्तों। वैकेंसी कितना हमने आपको बताया था कि जो वैकेंसी है चालीस हजार से भी ज़्यादा पोस्ट है, ठीक है। इस पर वैकेंसी के रिगार्डिंग मैंने बताया था। अब दोस्तों क्या हुआ है ना, दोबारा चर्चा, कल एक बिहार एसएससी ने एक नोटिस जारी किया है इसके रिगार्डिंग। बिहार एसएससी ने देखोगे ना, हम नोटिस भी आपको दिखाएंगे भैया। बिहार परिचारी के रिगार्डिंग एक नोटिस जारी किया है। नोटिस में दोस्तों एक तो सिलेबस क्लियर कर दिया गया है कि क्या क्या सिलेबस है, क्या क्या सवाल आपका पूछेगा, हम आगे आपको सारा कुछ सिलेबस बताएंगे। उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, आपको अगर बिहार रिलेटेड कोई भी वैकेंसी का मॉक टेस्ट लगाना है ना, मॉक टेस्ट क्यों लगाना जरूरी होता है, ताकि आपको आइडिया लगे ना एग्जाम में किस टाइप का प्रश्न पूछा जाता है। देखो अभी वर्तमान में बिहार पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम चल रहा है दोस्तों, बहुत सारे बच्चे मॉक टेस्ट लगा रहे हैं और प्रीवियस ईयर का सेट भी लगा रहे हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर सभी क्वेश्चन बिहार पुलिस कांस्टेबल में पूछा जा रहा है। आपको भैया जरूर मॉक टेस्ट लगाना चाहिए। अगर आप बिहार इंटर स्तरीय वैकेंसी का फॉर्म अप्लाई किए, उसका भी मॉक टेस्ट टेक्स्ट बुक के माध्यम से लगा सकते हो, जिसका एग्जाम बहुत जल्द होने वाला है। बिहार का सारा एग्जाम इसमें कवर हो जाएगा। अगर आपको रेलवे का कोई भी मॉक टेस्ट लगाना है, देखो एएलपी का वैकेंसी, टेक्नीशियन, आरपीएफ कांस्टेबल हो गया, आरपीएफ एसआई हो गया, एनटीपीसी का भी शॉर्ट नोटिस आ गया, ग्रुप डी का लगाना चाहते हो, तो मतलब रेलवे का तमाम एग्जाम कवर हो जाएगा। एसएससी जीडी है, एसएससी सीएचएसएल है, एमटीएस है, सारा कुछ उसमें कवर हो जाएगा दोस्तों। बैंकिंग एग्जाम हो गया, कोई भी दोस्तों स्टेट गवर्नमेंट का भी वैकेंसी ले लो, यूपी झारखंड कोई भी आपका वैकेंसी ले लो, सबका दोस्तों अभी टेक्स्ट बुक का शानदार ऑफर क्योंकि चल रहा है दोस्तों, फ्यूचर ऑफिसर नाम से सेल चल रहा है, जिसमें टेक्स्ट बुक का एक साल का पास प्रो की बात कर रहा हूँ, एक साल की वैलिडिटी है। तमाम प्रीवियस ईयर का पेपर लगाओ, मॉक टेस्ट लगाओ, मात्र पाँच सौ सत्ताईस रुपये में, अंधेरा छह सौ निन्यानवे इसका प्राइस होता है। और मेरा कूपन कोड स्मार्ट यूज कीजिएगा ना दोस्तों, ध्यान रखिएगा एस एम ए आर टी, तो आपको बारह परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। और दोस्तों सात सौ प्लस अलग अलग एग्जाम का आप लोग टेस्ट सीरीज है, प्रीवियस ईयर पेपर लगा सकते हो मॉक टेस्ट के माध्यम से, और सत्रह हजार से ज़्यादा प्रीवियस ईयर का पेपर भी डाउनलोड कर सकते हो, अलग अलग लैंग्वेज भी देखने का आपको मिल जाएगा। इंतजार मत कीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवाया गया है। और नया वैकेंसी का आप लोग वेट कर रहे थे ना भैया, वैकेंसी सर कब से फॉर्म अप्लाई होगा, कोई नया अपडेट नहीं आ रहा है, क्या वैकेंसी नहीं आएगी? भैया वैकेंसी आ रही है। अब दोस्तों पहले जो नोटिस मैं आपको दिखा रहा हूं ना, उसको समझना आपके लिए जरूरी है। नोटिस में क्या है ना दोस्तों, इस ये जो वैकेंसी है पहले जो होती थी ना दोस्तों, मैं आपको बता दूं, एक मिनट का समय दीजिएगा, मैं समझाता हूं, उसके बाद इसके बारे में आपको बताता हूं। जो परिचारी वाला वैकेंसी है, पहले इसको ग्रुप डी के नाम से जाना जाता था। साल 2012 से पहले दोस्तों देखोगे ना, बारह के आसपास या उससे पहले, पहले ये वैकेंसी होती थी, आपका ऑफलाइन फॉर्म आता था, बिना परीक्षा का इसका दोस्तों आपका सिलेक्शन होता था। जो बच्चा भरा ऑफलाइन उसका परसेंटेज बेस पर, इंटरव्यू बेस पर आपका सिलेक्शन होता था ऐसे, ठीक है। इस पर केस हुआ, बच्चों ने मांग किया कि भैया कि ऐसे ऐसे सिस्टम नहीं चलेगा। तो और आप बीच में आप लोगों ने देखा होगा ना, इसका 2012 से पहले जिन्होंने ऑफलाइन फॉर्म भरा था, जिसके पास रिसीविंग पड़ा हुआ था, दोबारा उसको ही मौका दिया गया था। भैया दो हज़ार बारह, बारह साल पहले आधा तो बच्चा विदेश भाग गया होगा, बिहार का बच्चा विदेश भी जाता है, आधा किसी नौकरी में दोस्तों कर रहा है, कोई मजदूरी, किसी का रिसीविंग था तो दस पंद्रह हज़ार बच्चों ने ही मात्र फॉर्म भरा था और इसमें वैकेंसी चालीस हज़ार पचास हज़ार वैकेंसी आसपास खाली है। तो उसके रिगार्डिंग ये नोटिस है। पहले मैं नोटिस दिखाता हूँ, उसके बाद सारा इसका अप्लाई नया जो वैकेंसी है ना कब से होगा वो सब क्लियर आपको जानकारी मिलेगा।
देखिए दोस्तों ये वाला नोटिस है, इसको ध्यान से सम, मैं समझाता हूँ, एक मिनट का समय दीजिएगा। बिहार कर्मचारी चयन आयोग, ये दोस्तों लेटेस्ट सात तारीख को नोटिस है, ये आपका ज्ञापन संख्या यहाँ पर देख सकते हो। क्या है दोस्तों मैं पढ़ कर समझाता हूँ। राज्य में दोस्तों कार्यालय परिचारी परिचारी विशेष, जो मैं वैकेंसी की बात कर रहा हूँ, ठीक है, रिक्तियों के विरुद्ध नियुक्ति की प्रक्रिया के संबंध में दोस्तों माननीय उच्च न्यायालय पटना द्वारा, ये आपका केस संख्या अलग अलग समय पर आपका केस हुआ था देख सकते हो, ठीक है। अठारह बारह दो हज़ार उन्नीस को पारित न्यायालय का जो आ, नियम न्यायादेश था ना, जो आदेश दिया गया था, ये सब आपको वो दिया गया। एवं दोस्तों समरूप मामलों में पारित आदेशों का अनुपालन हेतु आपका विभिन्न विभागों जिला की दोस्तों रिक्तियों को भरने हेतु समझ लो निर्गत विज्ञापनों को आलोक के पूर्व में दोस्तों आवेदन समर्पित करने वाले आवेदकों की वन टाइम मेजर के रूप में प्रतियोगिता परीक्षा आयोजित कराने हेतु दोस्तों आयोग का आवश्यक आपका सूचना ज्ञापन संख्या पंद्रह सौ पचपन, ठीक है, ये डेट आपका दिया गया, द्वारा पूर्व में आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों का आवेदन आयोग के पोर्टल पर प्राप्त किया गया, जिससे संबंधित जिला द्वारा स्वीकृत निरस्त करने की कार्रवाई की गई है। आगे पढ़ोगे ना तो ये सब सारा चीज़ें दी गई है। इससे पहले जो वैकेंसी आया था सामान्य प्रशासन विभाग के निर्णय अनुसार जिन जिलों द्वारा बारह बारह दो हज़ार बारह, भैया बारह दिसंबर दो हज़ार बारह के पूर्व, समझ लो दो हज़ार बारह, बारह साल पहले की बात है दोस्तों, ये मैं समझाता हूँ, के पूर्व प्रकाशित विज्ञापन, यानी दोस्तों ये जो वैकेंसी पहले फर्स्ट टाइम निकली थी ना बारह तारीख बारहवां महीना दो हज़ार बारह में निकली थी, उससे पहले जो आपका जो आवेदन किया था ना उम्मीदवारों ने, जो लड़कों ने, जो बच्चों ने आवेदन किया था ना, कि न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता अष्टम आपका वर्ग, यानी पहले जो वैकेंसी होता था आठवां पास पर होती थी तथा दोस्तों होगी, यहाँ पर लिखा गया, तथा उसके परीक्षा का प्रश्न अष्टम स्तर का होगा। जो आठवीं वैकेंसी पहले क्या होता था ना, आठवीं स्तर पर वैकेंसी निकलती थी पहले, दसवीं स्तर पर ज़्यादा, क्योंकि इसमें आपका पानी पिलाने का काम, फाइल इधर उधर करने का, पर ये सब दोस्तों ज़्यादा हायर लेवल पर नहीं निकलता था, ठीक है। देखो यहाँ पर दिनांक बारह बारह दो हज़ार बारह के पश्चात प्रकाशित विज्ञापन है तो उम्मीदवारों को न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता दोस्तों मैट्रिक स्तर अथवा उस जो मैट्रिक पर भरा था मैट्रिक स्तर का सवाल रहेगा, और दोस्तों टेंथ आठ पर भरा था आठ स्तर पर सवाल रहेगा उसका। दोस्तों हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा दोबारा फॉर्म रीओपन किया गया था पाँच छः महीने पहले, जिन्होंने दो हज़ार बारह से पहले फॉर्म भरा था जिसके बाद रिसीविंग था, उन्होंने दोस्तों दोबारा छः महीने पहले जो हुआ था ना उसमें बच्चे अप्लाई किए थे, दस पंद्रह हज़ार मात्र बच्चे, उनका दोस्तों एग्जाम डेट आ गया है, पंद्रह नौ का एग्जाम है। जो बच्चा प्रथम पाली में होगा वो दोस्तों आपका दस से बारह है। प्रथम पाली में दोस्तों आठवीं स्तर का जो बच्चा अप्लाई किया था, आठवीं जो पास था उसके लिए, सेकंड जो तीन से पाँच एग्जाम होगा दसवीं स्तर के लिए जो अप्लाई किया था वो वेबसाइट का आप यहाँ पर दोस्तों आगे चीज़ें हैं और नीचे आपका पाठ्यक्रम है जो आगे हम दर्शाएंगे। तो ये दोस्तों वैकेंसी जो पिछला पेंडिंग था जिसके कारण वैकेंसी नहीं आ रही थी उसको क्लियर कर दिया गया है। अब जो नया वैकेंसी कब आ रही है मैं बोर्ड पर आपको समझाता हूँ।
ये दोस्तों नोटिस मैंने आपको दिखा दिया, नोटिस से आपको स्पष्ट जानकारी मिल रही है कि मैंने आपको मोटा मोटी जो बताया वो चीज़ें हैं।
अब दोस्तों आपके मन में सवाल आएगा कि भैया नया वैकेंसी सर कब से अप्लाई होगा, क्योंकि जो वैकेंसी इसमें पोस्ट खाली है चालीस हजार से ज़्यादा पोस्ट खाली है, और जो बच्चा अप्लाई अभी एग्जाम देगा ना, जो पंद्रह सितंबर का एग्जाम है, कितना देगा, दस पंद्रह हजार से ज़्यादा बच्चा है ही नहीं। यानी सबका भी सिलेक्शन अगर हो जाता है, ये तो जाहिर सी बात है सबका सिलेक्शन होगा नहीं, एक दो हज़ार बच्चों का सिलेक्शन होगा, बाकी तो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। अभी एक पढ़ने वाला कोई बच्चा है दो हज़ार बारह से पहले, बारह साल पहले आप ही सोचो ना, पढ़ाई छोड़ दिया होगा, सिलेक्शन होगा, मिनिमम क्वालिफाई नहीं कर पाएगा। मान के दो तीन हज़ार क्वालिफाई कर दिया तब भी अभी चालीस हज़ार से ज़्यादा पोस्ट आपका खाली रहने वाला है, ठीक है। तो इसकी वैकेंसी दोस्तों कब आ सकती है सारा कुछ आपको बताएंगे। तो आपको मान के चलना है कि चालीस हज़ार से ज़्यादा ही पोस्ट है, इससे कम आपका वैकेंसी नहीं आएगा। और क्वालिफिकेशन की बात करें ना जिस वैकेंसी का दोस्तों, तो ये मात्र टेंथ पास पर वैकेंसी है भैया, क्या है, टेंथ पास पर। अब देखिए इस वैकेंसी का सारा कुछ आपको बताते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप लोग पूछोगे सर चलो ठीक है अप्लाई अब नया वैकेंसी कब आ रहा है, ठीक है, पहले वहां से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। ये सितंबर में आपका पेपर समाप्त हो जाएगा दोस्तों, इसका सितंबर में, अक्टूबर या नवंबर तक आपका भैया देखोगे ना इसका रिजल्ट वगैरह सारा कुछ आ जाएगा, क्योंकि ज़्यादा बच्चा है नहीं, दस पंद्रह हज़ार में क्या होने वाला है दोस्तों, आप ही लोग सोचो, आपको तो जानकारी भी नहीं होगा। तो ये दोस्तों चीज़ें हैं, दस पंद्रह हज़ार वो, वो भी मैक्सिमम बता रहा हूँ, इससे कम भी हो सकता है दोस्तों, ठीक है, पाँच छः हज़ार भी हो सकता है, ये तो आप लोग ध्यान, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये दोस्तों अप्लाई, क्योंकि देखो देखना अगला साल दो हज़ार पच्चीस में दोस्तों ये आपका अगस्त से पहले ये आपका पूरा ज्वाइनिंग इसको दे देना है, यानी आपका एक साल के अंदर ज्वाइनिंग इनको देना है, यानी एक साल के अंदर तमाम प्रक्रिया इसको समाप्त करना है, क्योंकि अगले साल इलेक्शन है। उससे पहले जो वैकेंसी मुझे लगता है ना, ये वैकेंसी आपका तीन से लेके छः महीने के अंदर आ जाएगी, या इस साल के अंत तक आए या अगले साल के शुरुआत में आए। यानी कहने का मतलब है दोस्तों ये वैकेंसी बहुत जल्द, यानी अक्टूबर के बाद नवंबर, समझ लो नवंबर में आ सकती है या दिसंबर में आ सकती है, या दोस्तों जनवरी या फरवरी, ये सब दोस्तों आपको मान के चलो। अब आप कहोगे सर एग्जैक्ट आप तो बताया नहीं, हम ऐसा इसलिए बोल रहे हैं ना, मतलब कोई फिक्स इसका डेट नहीं है, लेकिन आपका ये वैकेंसी बहुत जल्द देखने को मिलेगा, छह महीने के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा, क्योंकि सितंबर में इसका प्रक्रिया खत्म हो जाएगा, जितना बच्चे सेलेक्ट होंगे उसके बाद दोस्तों फटाफट जितना सीट खाली रहेगा सबका एक नोटिस निकालेगा बिहार एसएससी, और उसके बाद सारा कुछ प्रक्रिया अपनाएगा। तो ये सब में आपका लग जाएगा तीन महीने चार महीने कम से कम लग सकता है। तो उसमें दोस्तों ये वैकेंसी आपका देखने को मिल जाएगा। तैयारी आपको अभी से ही स्टार्ट करनी है। अब देखिए दोस्तों इसमें आप लोगों का सवाल क्या क्या है, क्या क्या सवाल पूछेगा ये भी समझिएगा। सबसे पहले सिलेबस की हम बात करते हैं, इसमें सौ क्वेश्चन है भैया, ठीक है, सौ क्वेश्चन रहेगा, सौ मार्क्स का समय जो मिलेगा आपका दो घंटे का, आपका दो घंटे का समय मिलेगा। अब इसमें सवाल क्या पूछेगा भैया, देखो सबसे पहले है इसमें आपका जीके कितना है, चालीस क्वेश्चन, ठीक है। जीके के बाद दोस्तों अगर हम आपको बात करें तो मैथ है, मैथ से आपका जो सवाल पूछेगा कितना, तीस क्वेश्चन है, और लास्ट में बच जाता है दोस्तों हिंदी, ठीक है।
इससे कितना क्वेश्चन है, तीस क्वेश्चन है, टोटल आपका सौ क्वेश्चन बनता है। अभी नेगेटिव मार्किंग वगैरह अभी पता नहीं है होगा कि नहीं, जहां तक मुझे लगता है कि भैया होगा भी तो वन आपका फोर्थ हो सकता है या नहीं भी हो सकता है, इसका अभी क्लियर जानकारी नहीं है, ठीक है। तो ये दोस्तों सिलेबस हो गया, डिटेल्स में सिलेबस दोस्तों इसका हम आपके आप बताने वाले हैं।
देखिए दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे ना इसका सिलेबस क्लियर हो गया, मैंने ऑलरेडी बोर्ड पर डिस्कस कर रखा है, ये पे फुल डिस्कशन करता हूँ आपका सिलेबस में क्या क्या सवाल पूछेगा दसवीं स्तर का आपका, क्योंकि दोस्तों आप मिनिमम क्वालिफिकेशन कर दिया गया, ये आठवीं पर मत चले जाइएगा, क्योंकि पहले आठवीं पर भी बच्चा अप्लाई करता था, आठवीं वाला नहीं, अब दसवीं स्तर पर ही सिलेबस आपका रहेगा। तीस अंक जो आपका पूछेगा समान अंक गणित से यानी मैथ से, एलसीएम पूछेगा, एचसीएफ पूछेगा, वास्तविक संख्या हो गया, परिमेय संख्या हो गया और परिमेय संख्या हो गया, वर्गमूल, घनमूल, प्रति आपका प्रतिशत वाला सवाल, लाभ हानि का बट्टा, विक्रय विक्रय कर, साधारण ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज, समय दूरी, समानुपात और प्रतिलोम। यानी दोस्तों जनरल आपका दसवीं स्तर का मैथ है, एडवांस मैथ एक भी नहीं है, समान नॉर्मल है, ठीक है। समान ज्ञान में आपका चालीस आप क्वेश्चन है। देखो संसाधन और उसके प्रकार, वन जीव, ये सब चीज़ें हैं, आप लोग पढ़ लीजिएगा। भारत का आपका संघीय मतलब इतिहास, भूगोल, नागरिक, ये सारा कुछ रहेगा, अर्थव्यवस्था रहेगा दोस्तों, ये सब चीज़ें हैं। बिहार से रिलेटेड कुछ आपका आंदोलन वगैरह ये सब सारा कुछ है। बाकी आपका साइंस का फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी सवाल रहेगा और पर्यावरण विज्ञान से सवाल रहेगा, तो मतलब साइंस इंक्लूड रहेगा। और हिंदी से आपका संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, लिंग, आपका पर्यायवाची शब्द, कारक, मुहावरा, काल, संधि, विलोम, समास, लोकोक्ति या अनेक शब्दों का एक शब्द, वाक्य शुद्ध और मतलब शब्द होता है ना वाक्य शुद्धि वाला, वो सब रहेगा। तत्सव, तद्भव, ये सब उपसर्ग, मुहावरा, प्रत्यय, उपसर्ग, ये सब रहेगा। दसवीं स्तर का आपका सवाल पूछेगा,
ठीक है। तो ये आप लोगों ने देख लिया। अब इसमें दोस्तों आप लोग पूछोगे कि सर एज कितना लगता है, फी वगैरह। देखो बिहार का वैकेंसी में भरोगे तो अठारह से सैंतीस साल एज होता है। ओबीसी जिसको बिहार में बीसी ईबीसी भी बोलते हैं दोस्तों, ओबीसी का अब तो बिहार में बीसी बीसी सेंट्रल गवर्नमेंट में ओबीसी चलता है, बिहार में बीसी ईबीसी चलता है। तो बीसी और दोस्तों अगर हम बात करें ईबीसी का तो तीन साल का छूट मिलेगा। आप एससी है, आप एसटी है तो आपको पाँच साल का छूट मिलेगा। तो ये दोस्तों एज में मुझे नहीं लगता कि आपको कोई दिक्कत होगा। अब टेंथ पास पर सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, बस एक सिंगल आपका एग्जाम होगा। एग्जाम जो होगा ना दोस्तों ओ एम आर वेस्ट होगा, ऑफलाइन आपका पेपर होता है, ठीक, ऑफलाइन आपका एग्जाम होगा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। इसमें पोस्ट क्या होता है आप लोग पूछ सकते हो सर कौन सा पोस्ट पर जॉब होता है। देखो पोस्ट का नाम है भैया प्यून। प्यून के हिंदी में क्या बोलते हैं, चपरासी। चपरासी को दोस्तों आपका पोस्ट पर आपका मतलब जॉब होगा। तो ये चीजें हैं। और फिर आपको पाँच सौ रुपये लगता है दोस्तों, ठीक है। बाकी एस सी एस टी है तो आपको एक सौ पैंतीस के आसपास शायद लगेगा रुपया, ये तो अभी फाइनल नहीं है, लेकिन दोस्तों ये ही चीज़ है। अब इसमें ग्रुप डी का वैकेंसी है तो तभी सैलरी जो होगा ना आपको पच्चीस हज़ार के अप्रोक्स में आपका प्लस ही मिलेगा, कम नहीं मिलेगा, क्योंकि अब तो बेसिक पे कोई भी वैकेंसी में जाओ तो पच्चीस प्लस ही मिल रहा है, पच्चीस से तीस के बीच में भी सैलरी आपको मिलने वाला है। तो ये सब चीज़ें मैंने आपको बता रहा हूँ। बस एक एक एग्जाम दो, उसके बाद डीबी कराओ, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, मेडिकल वगैरह कुछ नहीं होता। और प्यून का चपरासी का काम क्या होता है दोस्तों, पानी, कोई ऑफिसर है बोलेगा पानी लाओ तो भैया पानी पिलाने का काम है। एक फाइल एक आपको लाना है, फाइल भैया वहाँ उस ऑफिसर सिग्नेचर कराओ, यहाँ कराओ, ये सब बेसिकली आपका काम करना है, फाइल इकट्ठा करना है, ये सब दोस्तों आपका काम होता है। चपरासी काम आपको जानकारी हो गई तो बताने की कोई जरूरत नहीं है। तो ये चीज़ें मैंने बहुत बड़ा अपडेट निकल के आई थी, तो चलो मैंने आपको वीडियो बनाया और आपको बता दिया। कुछ बच्चे निराश हो गए थे सर इस पर वैकेंसी नहीं आएगी क्या, कोई अपडेट नहीं आ रहा है। देखो पहला जो क्या होगा ना, इस पर वैकेंसी इसलिए भी नहीं आ रही थी क्योंकि पिछला जो वैकेंसी है जो बच्चे भरे हुए हैं, जब तक उसका फाइनल सिलेक्शन नहीं करवाता, एग्जाम नहीं करवाता, दोबारा अगर वैकेंसी निकाल देता है तो पहले वाला केस फिर कर देगा, फिर लटक जाएगा। इसलिए जो पिछला सारा कुछ जो पेंडिंग पड़ा हुआ है बिहार ऐसे उसको क्लियर कर रहा है। ये तो भैया दस पंद्रह हजार बच्चा है, कितना दिन लगेगा, सिर्फ पंद्रह सितंबर का एग्जाम है, एक महीना बाद आपका रिजल्ट, सितंबर को अक्टूबर में रिजल्ट दे देगा, या दोस्तों उसके बाद नवंबर तक सारा फिर से डाटा इकट्ठा करेगा, दिसंबर जनवरी तक आपका हो सकता है नया नोटिफिकेशन निकाल दे, और अगस्त से पहले इसको सिलेक्शन कराना है क्योंकि एक एग्जाम है। और इसमें बच्चा भी जो अप्लाई करेगा ना, ये भी देखिएगा कम बच्चा अप्लाई नहीं करेगा फॉर्म दोस्तों। जो इंटर लेवल पच्चीस लाख अप्लाई किया है ना, इसमें दोस्तों जो बच्चा जाएगा तीस लाख, ठीक है, उससे भी ज़्यादा जाएगा। तो अच्छा खासा इसमें बच्चा अप्लाई करेगा क्योंकि दसवीं पास पे है। पहले इसमें दोस्तों जैसे मैंने बताया एग्जाम वगैरह नहीं होता, अब एग्जाम वगैरह के आधार पर सिलेक्शन होगा क्योंकि पिछला वैकेंसी उसी कारण लटका हुआ था दोस्तों, पहले ये सब चीज़ें चल रही थी, तो पहले उसको फिनिश करेगा उसके बाद ये वैकेंसी, तो आप मतलब सुनहरा चांस है क्योंकि पिछला आपका क्लियर हो रहा है। तो ये दोस्तों इसी कारण डिले हो रहा था। मैंने काफ़ी वीडियो बनाया था, पाँच छः महीने पहले भी वीडियो मैंने बनाया था, उस टाइम भी बताया था ये वैकेंसी जब तक पिछला क्लियर नहीं करेगा, पिछला क्लियर हो रहा है, नया वैकेंसी आपका इंतजार कर रहा है। तो ये मैंने आपको अपडेट दे दिया। आप लोग चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा, इसके रिगार्डिंग कोई भी अपडेट आएगा तो प्रोवाइड करवाएंगे ही। अगर आप दोस्तों बिहार से हैं, बिहार का हर एक वैकेंसी का अपडेट देते हैं, यूपी झारखंड मतलब स्टेट गवर्नमेंट की जो वैकेंसी होती है ना सबका अपडेट, सेंट्रल में जैसे रेलवे का वैकेंसी है, डिफेंस में है, एसएससी की वैकेंसी है, सबका अपडेट बैंकिंग वगैरह, मतलब A to Z government job का अपडेट हमारे चैनल के माध्यम से आपको मिलता है। आप चैनल को जरूर SUBSCRIBE कीजिएगा और जल्दी से जल्दी एक मिलियन पहुंचाइए दोस्तों। कोई सवाल हो, कोई डाउट हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा। और टेलीग्राम को दोस्तों ज्वाइन कीजिएगा नीचे, ठीक है, टेलीग्राम को उस पर दोस्तों डेली क्विज वगैरह होता रहता है। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो यूट्यूब चैनल को भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हो, ज्वाइन बटन है उसको भी आप लोग अगर पसंद करना है तो ज्वाइन भी कर सकते हो, ठीक है। धन्यवाद।